Hello friends, आज की वीडियो में देखने वाले हैं एक और महत्वपूर्ण जानकारी जो कि है एमपी में पैरामेडिकल स्टाफ की वैकेंसीज के रिजल्ट से संबंधित। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दूं, Mahatma Gandhi memorial medical college Indore में पैरामेडिकल स्टाफ की वैकेंसी निकली हुई थी, जिसके अंतर्गत लैब टेक्नीशियन की पोस्ट थी, साथ ही यहाँ पे साइंटिस्ट की पोस्ट थी। तो रिजल्ट जारी हो चुका है, किन कैंडिडेट का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है, नेक्स्ट प्रोसेस क्या है, सारी जानकारी वीडियो के माध्यम से हम देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस वक्त हम मौजूद हैं Mahatma Gandhi memorial medical college की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि है M G M M C Indore dot in. यहाँ पे नीचे आएंगे तो लेटेस्ट अपडेट में हम आपको लिए चलते हैं। आप देखेंगे result of N H M scientist post, N V V D C P post lab technician, चौदह दस दो हज़ार इक्कीस का ये अपडेट है। यहाँ पे पोस्ट साइंटिस्ट रिजल्ट आ चुका है, साथ ही आया है लैब टेक्नीशियन का रिजल्ट। तो चलिए हम देखते हैं किन कैंडिडेट का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है। लैब टेक्नीशियन की अगर हम बात करें, लैब टेक्नीशियन की अगर हम बात करें तो फ्रेंड्स तेरह तारीख को ही अपडेट आ चुका था। रिजल्ट में आप देखेंगे दो कैंडिडेट का नाम है, पहले पर है शिवांगी नागेश का नाम, जो कि लैब टेक्नीशियन की पोस्ट पर सिलेक्टेड हो चुकी हैं, रिजल्ट में आप देख सकते हैं। साथ ही यहाँ पे प्रिया का नाम है, जो कि वेटिंग में है अभी लैब टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए। तो फ्रेंड्स यही थी जानकारी। अब हम साइंटिस्ट का और रिजल्ट देख लेते हैं, किन कैंडिडेट का वहाँ पे सिलेक्शन हुआ है। नोटिफिकेशन हम डाउनलोड कर लेते हैं फ्रेंड्स। आप देखेंगे साइंटिस्ट का जो रिजल्ट है वे तेरह दस दो हज़ार इक्कीस को आ चुका था। इसमें मिस्टर तुलसीराम का सिलेक्शन हो चुका है, तुलसीराम वर्मा का साइंटिस्ट की पोस्ट पर सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं। इसके बाद नीतू जॉन का नाम है, साइंटिस्ट की पोस्ट पर वेटिंग में है। तो फ्रेंड्स यही थी जानकारी। अब आप सभी जाइए और एमजीएम में ज्वाइनिंग ले लीजिए, क्योंकि इंटरव्यू के माध्यम से ये आपका सिलेक्शन हुआ है। पार्ट टाइम ये भर्ती थी, केवल ग्यारह महीने के लिए संविदा भर्ती थी ये। तो फ्रेंड्स यही थी जानकारी आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको एमपी में पैरामेडिकल वैकेंसी के रिजल्ट से संबंधित और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।